नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं चाल चक्र और मैं हूं आपके साथ शैलेंद्र पांडे। दुनिया में कोई भी ऐसा इंसान नहीं है जो अपने आप में विशेष न हो, अपने आप में खास न हो। ईश्वर ने हर इंसान के अंदर कोई ना कोई खूबी, कोई ना कोई खासियत, कोई ना कोई शक्ति पैदा की है। हम जीवन में आगे इसलिए नहीं बढ़ पाते क्योंकि हम ये जानते नहीं, हम ये पहचानते नहीं कि हमारी ताकत क्या है, हमारी शक्ति क्या है। आज हम आपको बताएंगे कि आप अपनी ताकत को, अपनी खूबी को, अपनी शक्ति को कैसे पहचान सकते हैं और कैसे शक्तिशाली बन सकते हैं। चाल चक्र में आज क्या खास है, चलिए बताते हैं आपको। चाल चक्र में आज बात करेंगे कि अपनी शक्ति को आप कैसे पहचानेंगे, कैसे शक्तिशाली बनेंगे, आपकी शक्ति से आपके सफलता के ग्रहों का क्या कनेक्शन है और कौन सा ग्रह आपको खास बनाता है, कौन सा ग्रह आपको विशेष बनाता है, इस विषय पर भी बात करेंगे। सबसे पहले ये जानते हैं कि हर व्यक्ति के अंदर कौन सी ऐसी खास बात होती है जिससे वो व्यक्ति भाग्यशाली बन सकता है, जिससे उस व्यक्ति की किस्मत खुल सकती है। देखिए, हर व्यक्ति के अंदर पांच तत्व होते हैं, पृथ्वी, जल, अग्नि, वायु और आकाश। पांच तत्व होते हैं और नौ ग्रह होते हैं हर व्यक्ति के अंदर, चाहे वो कोई भी व्यक्ति हो। हर तत्व की एक विशेषता होती है। पृथ्वी तत्व के हैं, आकाश तत्व के हैं, जल तत्व के हैं, इसकी एक विशेषता होती है। और जब ये तत्व प्रधान हो जाता है तो व्यक्ति के अंदर खास बात पैदा हो जाती है। आपका अग्नि तत्व प्रधान होगा ना तो आपके अंदर साहस पैदा होगा, आपके अंदर ऊर्जा पैदा होगी, आपके अंदर मेहनत, आपके अंदर संघर्ष, लगन, ये सब पैदा होगा। यानी जो तत्व आपका मजबूत होगा उससे जुड़ी हुई खास बात आपके अंदर मजबूत हो जाएगी। अगर केवल ग्रहों का साथ हो तो व्यक्ति परिश्रम करता है, मेहनत करता है और मेहनत करके जीवन में विशेष बनने की, जीवन में खास बनने की कोशिश करता है। लेकिन अगर केवल तत्वों का साथ हो तो व्यक्ति खास स्थितियों में जन्म लेता है, लेकिन उसका प्रयोग नहीं कर पाता। ग्रहों का साथ होगा तो मेहनत करेगा आगे बढ़ने के लिए, लेकिन बनेगा कि नहीं बनेगा पता नहीं। और केवल तत्व अगर साथ देंगे तो आप ऐसे जगह पर जन्म लेंगे जहां से आप विशेष बन सकते हैं, लेकिन आप बनेंगे नहीं, कोशिश नहीं करेंगे। अगर व्यक्ति के अंदर खास बात हो और ग्रहों का साथ मिल जाए तो व्यक्ति अपनी विशेषता से महान बन जाता है। यानी तत्व आपके मजबूत हो और साथ ही साथ आपके ग्रह भी मजबूत हो तो आप अपनी विशेषता से जीवन में महान बन जाएंगे निश्चित रूप से।
बिना किसी खास बात या बिना किसी विशेषता के किसी व्यक्ति का जन्म नहीं होता। आप देखिए, हम सबकी जो फिंगरप्रिंट है वो सबकी अलग अलग है। दुनिया में इतने करोड़, इतने अरब लोग हो गए, लेकिन सबकी फिंगरप्रिंट, सबकी अंगुलियों की छाप अलग है। क्यों है भाई? क्योंकि हर आदमी अपने आप में अनूठा है, हर आदमी अपने आप में अलग है। इसीलिए हर व्यक्ति को अपनी विशेषता पहचानने का प्रयास करना चाहिए कि आपकी ताकत क्या है, आपकी शक्ति क्या है, आपकी खूबी क्या है, और उसको आप आगे बढ़ाएंगे तो जीवन में विशेष बनेंगे। अब ये जानते हैं कि ये किस तरह जाने कि आपके अंदर कौन सी खास बात है। बहुत बार होता है ना कि हम अपनी ताकत नहीं जानते, हम अपने आप को पहचान नहीं पाते। हनुमान जी भी नहीं पहचान पा रहे थे ना कि समुद्र लांग सकते हैं, उनको उनकी ताकत याद दिलानी पड़ी थी। इसी तरह से आपको भी आपकी ताकत याद दिलानी पड़ेगी कि आपके अंदर कौन सी खास बात है, कौन सी खास चीज है जिसको आप मजबूत करके जीवन में आगे बढ़ सकते हैं। कैसे पहचाने अपनी शक्ति को, कैसे जानेंगे? अपनी कुंडली का या हस्तरेखाओं का गंभीर अध्ययन करवाएं ताकि आपको यह पता चल सके कि आपका जीवन किस दिशा की ओर जा रहा है। आपकी कुंडली बता देगी कि आपकी कुंडली में यह चीज बड़ी अच्छी है। अगर आप इंजीनियरिंग साइड में जाएं तो आप बहुत बड़े इंजीनियर बनेंगे, ठीक है ना। जैसे विश्वेश्वरैया सर थे वैसे इंजीनियर बनेंगे, ऐसा भी तो हो सकता है। तो पहचानना होगा कुंडली को देख के, हाथ को देख करके। अपनी प्रवृत्तियों को और आदतों को देखना होगा। आपकी आदत कैसी है, आपका स्वभाव कैसा है, क्योंकि आपकी आदत से, आपके स्वभाव से आपके मन को जान पाएंगे कि आपके मन की स्थिति कैसी है। आपका पसंदीदा रंग, आपका पसंदीदा खाना काफी हद तक यह बता सकता है कि आप अपने किस गुण के कारण खास बन सकते हैं, क्योंकि जिस तरह का गुण आपके अंदर होगा वैसा ही आपका भोजन होगा, वैसा ही आपका जीवन होगा। किस गुण की वजह से आप खास बन सकते हैं यह बड़ा अहम हो जाता है। जो गुण या ज्ञान आपको बिना किसी विशेष मेहनत के मिलता है वो आपको खास बना सकता है। बहुत सारे बच्चों को आपने देखा होगा कि बचपन से ही गाना गाने लगते हैं, बड़ा अच्छा गाना गाते हैं, बड़ा अच्छा तबला बजाते हैं। क्यों? क्योंकि वो उनको पूर्व जन्म के संस्कारों की वजह से मिला है। तो जो चीज बिना मेहनत या बिना प्रयास के जो गुण आपके अंदर आ गया है वो दरअसल गुण पूर्व जन्म के संस्कारों से आता है, और अगर इस गुण को आगे बढ़ाया जाए तो आप जीवन में स्पेशल बन जाएंगे।
अगर आपका झुकाव किसी विशेष उपलब्धि की ओर है और उसको पाने में मुश्किल आ रही है तो ये चीज भी आपको खास बना सकती है। विवेकानंद कहते थे कि अगर किसी चीज को पाने में मुश्किल ना आए तो समझ जाओ कि वो चीज तुम्हारे लिए अच्छी नहीं है। इसलिए आप चाहते हैं कि मैं अभिनेता बनूं और आप लगातार कोशिश कर रहे हैं, लेकिन मुश्किलें आ रही हैं। कभी अच्छा हो जाता है, कभी बुरा हो जाता है, कभी मुश्किल आती है, कभी नहीं आती है। अगर ऐसा होता है तो आपको अपने लक्ष्य की तरफ चलना चाहिए। आपका लक्ष्य आपको विशेष खास बना देगा।